हे गाईज नमस्कार आप सभी का स्वागत है आप के पिने चैनल एक जाम अड़ाफार इस्टेडी चैनल पर उनाताजा सिछक भरती ठर्ड काउंसिलिंग को लेकर दोस्तों जैसा आप लोग जानते हैं होंगे कि सासना देश जारी कर दिया गया है और पदों की संख्या में द दोस्तों इस भरती में जो ठर्ड काउंसिलिंग होने वाली उसमें बल्ले बल्ले होने वाली है दोस्तों जो हमारे OBC भाई हैं चाहे फर्ष्ट काउंसिलिंग की बात की जाए चाहे सिकंड काउंसिलिंग की बात की जाए उसमें सबसे ज्यादा किसी का लास हुआ है तो OBC वालो का हुआ है और जनल वालो की बात की जाए तो दोस्तों जितने इनके पत्थे लगभग उससे लगभग देखा जाए तो दो से तीन हजार अधिक पास हुए थे तो जनल वाले जो हमारे भाई-बैन है इनका तो जो ठड काउंसलिक होने वाला है इसमें भी इनका लास होन वालो का सबसे जादे क्योंकि इनकी संख्या दोस्तों अधिक्तम थी लगभग 84,000 अभ्याथी पास हुए थे और देखा जाए तो लगभग जनल के जो हमारे भाई-बैन है इनका भी 42 या 43,000 के संथिंग दोस्तों यह भी पास हुए थे और यस्टी वालो का दोस्तों बल् जो हमारे विकलांग भाई-बैन है उनके साथ सिकंड काउंसलिंग में किस तरीके का बरताव किया गया आप लोग जानते ही होंगे क्योंकि भरती परकिया के नोटिफिकेस में दोस्तों मेंसन किया गया था कि 4% रिजर्वेशन दिया जाएगा लेकिन 4% की बात तो दूर द देखा जाए तो दोस्तों पी यच जो हमारे भाई-बैन है विकलांग भाई-बैन है उनके लगभद साड़े 900 पर इस बरती परकिया में होने वाले हैं अब दोस्तों आफ्रीसियल जो डेटा है पदो की संख्या का वो आपके अपने चैनल एक्जाम अड़्डाफा इस्ट पर दोस्तों ठाट काउंसलिंग हो वो मुहीम जरूर रंग लाएगी लेकिन जो आफिसियल दोस्तों है पदो की संख्या वो देखिए आप लोग चौक जाएए खुद दोस्तों की पदो की संख्या कितनी कम आए आगे बढ़ने से पहले जो भी हमारे नए सदस अपने चैनल के साथ जुड़ रहे हैं तो आप लोग अपने चैनल एक्जाम अड़्डा फार इस्टेडी चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए आइकन बेल प्रेस कर लिजिए इस चैनल के माध्यम से आपको सिच्छक भरती से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी प्रवाइड कराई जाती है और दोस्तों उनातजा सिच्छक भरती की सबसे अठेंटिक जानकारी सिर्फ आपके अपने चैनल एक्जाम अड़्डा फार इस्टेडी चैनल के माध्यम से मुहिया कराई जा रहे हैं दोस्तों सत्त के आयोग है वह फी जानता है। दोस्तों खबर की सुर्वात यहां से करते हैं बेशिक सिच्छा परसद के सचियों ने मांगी सूचना है। उत्तर प्रदेश बेसिक सिच्छा परसद ने जनपद में नई भर्ती के बाद परसद ये प्रात्मिक बिद्यालों में रिक्त सिच्छकों का ब्योरा तलब किया है इस सम्मद में सच्छु ने बेसिक को पत्र जारी किया है जनपद में प्रात्मिक और उच्छ प्रात्मिक ब बरती के सापेच जनपद में नव नियुक्त सायक अध्यापकों की सूची बेजने का निदेश दिया है। अपरत्र में कहा है कि पर्थम और दुत्तिय चल्ड में सायक अध्यापकों की तैनाती की गई थी। दोनों चल्ड में अभ्यातियों को विसंगती के संबन में जारी सासना देश के करम में भियत से अस्त्र से कारवाई की गई, जणपन भधो कितने पद रिक्त हैं, तो दोस्तों उसका ब्योरा मांगा गया है। दोस्तों यहां पर मंडल का नाम दिया गया है यहां पर जनपत का नाम स्युक्रित पद और अन्तिम चैन सूची में समलित अभ्यारतियों की संख्या दिया गया है काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यारतियों की संख्या यहां पर और अनुपस्थित जो काउंसलिंग में अनुपस्थित थे उनका संख्या दिया गया बिसंगती जिसके कार्व नियुक्ति पत रोके गए थे और निर्गत नियुक्ति पत और यहां पर कितने पत खाली हैं गाजियावाद में एक पद है, हापुर में दोस्तों आपके तीन पद है, गौतमबुर नगर में आपके 28 पद है, बागपत में दोस्तों आपके 12 पद है, सहारनपुर में बात की जाए तो आपके 45 पद है, और मुझपर, पुर नगर में दोस्तों आपके 28 पद है सामली में 17 और आगरा में 84 मैनपूरी में 36 मतुरा में 89 फिरोजाबाद में 36 पद हैं अलीगर में दोस्तों आपके 141 पद हैं हात रस में 74 कास गंज में 113 एटा में 38 और आपके बरेली में 90 और बदावी में 196 पद खाली हैं पिली भीद की बात किजाएं दोस्तों 55 पद हैं साजहापूर में 29 पद हैं तो ऐसे से दोस्तों पदों का संख्या दिया गया है कुसी नगर में आपके 36 पद हैं देवरिया में आपके 37 हैं गोरखपूर में 83 हैं बस्ती में आपके 61 पद खाली हैं मुरादाबान में 65 हैं आपके और रामपूर में दोस्तों 118 पद आपके खाली हैं सुल्तानपूर में 124 पद 12 वंकी में 139 पद और गोंडा में आपके 112 पद खाली हैं सब मिला का दोस्तों इस सूची में 4631 पद खाली बताए गया हैं और तक्रीबन बहुत से जगा दोस्तों ऐसे हैं जहां पर अभ्यातियों का किसी कारणवस्त दोस्तों उनको नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है और साथ में जिनको नियुक्ति पत्र दिया गया जिनको उनका भी अवेर्थन नियस्त कर दिया गया दोस्तों किसी कारणवस्त तो सब मिलाकर दोस्तों देखा जाए तो जो ठड़ काउंसलिंग होने वाली है इसमें लगभग 6,000 के आसपास ठड़ काउंसलिंग होगी दोस्तों अगर कोई कहता है 2200, 3700, 8000, 6000 तो दोस्तों आप लोग जो एक्चुल है लगभग 6,000 के आसपास बर्ती होने जा रही है पदों की संख्या में दोस्तों और इंकरीज हो सकती है अब बात करते हैं दोस्तों इसमें OVC और जनल वालों की हानी क्या होने वाली है जैसे दोस्तों आप लोग मानके चलिए लगभग 9,000 पद आपके स्वाजी दोस्तों 9,000 की ठड़ काउंसलिंग ही नहीं हो रही है लगभग 1200 से के आस्पास से 1200 आप ऐस्पास के एक यसे सी वालों की सीटे आ रहे हैं तो यहीं दोस्तों मिला कर लगभग देखा जाए तो 200 सीटे यही पर निकल के हो जा रहे हैं यस्ती वाले भाईवयन के और हमारे बिकलांग भाईवयन पर अब बात करते हैं दोस्तों किदने सीटे दिखते रहाती लगभग आपके देखा जाये तो 3700 सीटों में बटना है आपके OBC और OBC और हमारे जनल भाईवयन पर तो दोस्तों इस जो ठड़ counseling में सबसे जार लास OBC वालों का होने जा रहा है आप लोग दोस्तों इसका screen shot रख लीजिए और इस भरति परकिरिया में हमारे बिकलांग भाई भाईवयनों का और साथ में SC वाले भाई भाईवयनों का बल्ले बल जो कटाप आती है उसमें अगर वो समलित होते हैं तो लोग जनर्ल में कौलिफाई करेंगे तो दोस्तों इस भरती परकिरिया में OBC वालों का और जनरल वालों का जो ठट काउंसलिंग उसमें बल्ले-बल्ले होने वाली नहीं है और दोस्तों अगर आप लोग कमेंड बाक्स में कमेंड करेंगे तो एकदम एठन्टिक जानकारी मोहिया करा दी जाएगी आपके अपने चैनल एकजाम अड़ाफाइस्टिक चैनल पर कटाप को लेकर